प्यारे बच्चों, क्लास इलेवेंथ के लिए जेसीईआरटी द्वारा विभिन्न विषयों के मॉडल प्रश्न पत्र जारी किए गए हैं, लेकिन पॉलिटिकल साइंस, समाजशास्त्र ये सब का आपका मॉडल सेट नहीं आएगा, क्योंकि इनमें सरकारी शिक्षकों की बहाली इन विषयों पर नहीं हुई है और चूँकि सरकारी शिक्षक ही ने मॉडल सेट तैयार किया है, तो जब शिक्षक ही नहीं है इस विषय में तो मॉडल प्रश्न पत्र कहाँ से छपेगा। इसीलिए मैं विभिन्न गेस पेपरों की सहायता से आप लोगों के रिक्वेस्ट पर ही समाजशास्त्र का वीडियो लेकर आया हूँ। सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो आपके टर्म टू परीक्षा में आ सकते हैं। शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अपने चैनल Economics+ पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर ले। वीडियो जब भी डालूंगा आपको सबसे पहले ही पता चल जाएगा। साथ ही समाजशास्त्र के बच्चों तक यह वीडियो ज़रूर शेयर करें, आप भी लाभान्वित हो, औरों को भी लाभान्वित करें। तो चलिए हम लोग आज कुछ नया सीखते हैं। इसको हम लोग सेट 1 मान सकते हैं बच्चों। क्लास 11, समय आपका 1.5 घंटा रहेगा और 1 से जो 7 तक क्वेश्चन है वो उसमें से आपको 5 बनाना रहेगा। फिर आपका 8 से लेकर 14 तक आपका लघुत्तरीय प्रश्न है जिसमें से 5 बनाना रहेगा और फिर 15 से 19 तक में 5 क्वेश्चन रहेगा जिसमें से आपको 3 बनाना रहेगा। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, जजमानी प्रथा का संक्षिप्त टिप्पणी लिखे। तो जजमानी प्रथा एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें गांव के प्रत्येक जाति समूह से अन्य जातियों के परिवारों के लिए कुछ विशेष सेवाओं की आशा की जाती है। दूसरा है, सामाजिक परिवर्तन से क्या अभिप्राय है? तो परिवर्तन प्रकृति का नियम है और प्रत्येक समाज में परिवर्तन की प्रक्रिया निरंतर रूप से चलती रहती है। जॉन्स का कहना है कि सामाजिक परिवर्तन वह शब्दावली है जो सामाजिक प्रक्रियाओं, सामाजिक स्वरूपों, सामाजिक अंतःक्रियाओं तथा सामाजिक संगठन के किसी भी पहलू में परिवर्तन के संबंध में प्रयोग की जाती है। तीसरा है, प्रतिस्पर्धा की समाज की विशेषता है। तो प्रतिस्पर्धा आधुनिक समाज की विशेषता है। चौथा है, संस्कृति के भौतिक पक्ष को क्या कहते हैं? तो इसको हम लोग कहते हैं सभ्यता। सोशोलॉजी की अवधारणा का सृजन किसने किया था? तो कॉम्ट ने। सत्ता क्या है? तो बियरस्टेड के अनुसार सत्ता शक्ति के प्रयोग का संस्थात्मक अधिकार है, वह स्वयं शक्ति नहीं है। सी राइट्स मिल्स के अनुसार सत्ता का तात्पर्य निर्णय लेने के अधिकार तथा दूसरों व्यक-, दूसरे व्यक्तियों के व्यवहार को अपनी इच्छानुसार तथा संबंधित व्यक्तियों की इच्छा के विरुद्ध प्रभावित करने की क्षमता है। सातवां आपका वर्ग संघर्ष का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? तो मार्क्स ने। फिर है आठवां, सामाजिक परिवर्तन तथा सांस्कृतिक परिवर्तन से आप क्या समझते हैं? तो सामाजिक परिवर्तन सामाजिक संस्थाओं, परिस्थितियों, भूमिकाओं तथा प्रतिमानों में समय समय पर होने वाले परिवर्तन की प्रक्रिया को सामाजिक परिवर्तन कहा जाता है। इसके अंतर्गत परिवार, विवाह, नातेदारी, आर्थिक, राजनीतिक, जनसंख्या आदि में होने वाले परिवर्तन सम्मिलित किए जाते हैं।
फिर सांस्कृतिक परिवर्तन में आता है बच्चों, सांस्कृतिक परिवर्तन का तात्पर्य समाज की संस्कृति में होने वाले परिवर्तनों से है। इसके अंतर्गत विचार, ज्ञान, मूल्य तथा धर्म आदि में होने वाले परिवर्तन सम्मिलित किए जाते हैं। नौवां है समुदाय के आवश्यक तत्व बताएं। तो समुदाय व्यक्तियों का समूह है। किसी भी समूह को समुदाय कहलाने के लिए निम्न आवश्यक तत्वों का होना जरूरी है। पहला है व्यक्तियों का समूह। समुदाय निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में में निवास, यहाँ हो जाएगा भौगोलिक क्षेत्र में, में अलग कर दीजिएगा बच्चों, में निवास करने वाले व्यक्तियों का मूर्त समूह है। समुदाय का निर्माण एक व्यक्ति से नहीं हो सकता। समुदाय के लिए व्यक्तियों का समूह होना आवश्यक है। सामान्य जीवन, प्रत्येक समुदाय में रहने वाले सदस्यों का रहन सहन, भोजन का ढंग व धर्म सभी काफ़ी सीमा तक समान होते हैं। समुदाय के सदस्य अपना सामान्य जीवन समुदाय में ही व्यतीत करते हैं। तीसरा है समान नियम। समुदाय के समस्त सदस्यों के व्यवहार सामान्य नियमों द्वारा नियंत्रित होते हैं। जब सभी व्यक्ति समान नियमों के अंतर्गत कार्य करते हैं तब उनमें समानता की भावना का विकास होता है। यह भावना में पारस्परिक सहयोग की वृद्धि करता है। चौथा है विशिष्ट नाम। प्रत्येक समुदाय का कोई ना कोई नाम अवश्य होता है। इसी नाम के कारण ही सामुदायिक एकता का जन्म होता है। समुदाय का नाम ही व्यक्तियों में अपनेपन की भावना को प्रोत्साहित करता है। अस्थायित्व, समुदाय चिरस्थायी होता है। इसकी अवधि व्यक्ति के जीवन से लंबी होती है। व्यक्ति समुदाय में जन्म लेते हैं, आते हैं और चले जाते हैं, परंतु इसके बावजूद सामुदायिक अस्तित्व बना रहता है। इसी कारण यह अस्थायी संस्था है। निश्चित भौगोलिक क्षेत्र, समुदाय का एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र होता है। दूसरे शब्दों में यह कहा जा सकता है कि समुदाय के सभी सदस्य निश्चित भौगोलिक सीमाओं के अंतर्गत ही निवास करते हैं। अनिवार्य सदस्यता, तो समुदाय की सदस्यता अनिवार्य होती है। यह व्यक्ति की इच्छा पर निर्भर नहीं करती है। व्यक्ति जन्म से ही उस समुदाय का सदस्य बन जाता है जिसमें उसका जन्म हुआ है। सामान्य जीवन के कारण समुदाय से पृथक रहकर व्यक्ति की आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं हो सकती है। आठवां है सामुदायिक भावना। सामुदायिक भावना समुदाय की नींव है। समुदाय के सदस्य अपने हितों की पूर्ति के लिए ही नहीं सोचते, वे संपूर्ण समुदाय का ध्यान रखते हैं। हम की भावना दायित्व तथा निर्भरता की भावना है, जो कि सामुदायिक भावना के तीन तत्व है। समुदाय के सभी सदस्यों को एक सूत्र में बांधने में सहायता देते हैं। दसवां है बच्चों, भूमिका संघर्ष तथा भूमिका तनाव का अर्थ स्पष्ट करें। तो इसका अंतर है भूमिका संघर्ष। जब किसी व्यक्ति को एक ही परिस्थिति में अपनी भूमिका कुल के अंतर्गत दो विभिन्न भूमिकाएं निभाने में असमंजस का अनुभव होता है कि वह यह भूमिका निभाए या वह निभाए, तो इसे भूमिका संघर्ष कहा जाता है। उदाहरण स्वरूप, जब एक सरपंच को किसी ऐसे मामले का निर्णय करना हो। भूमिका तनाव, अपनी व्यक्तिगत कठिनाइयों के कारण अपनी भूमिका निभा पाता हो या ना निभा निभाना हो। उदाहरण स्वरूप, यदि एक अधिकारी अपने कर्मचारी को उसके पुत्र के बिगाड़ी के कारण भी उसे अवकाश ना देता हो तो कर्मचारी में भूमिका तनाव की स्थिति पैदा हो जाती है। यहाँ बिगाड़ी के जगह बीमारी हो जाएगा बच्चों। कर्मचारी को उसके पुत्र के बीमारी के कारण भी उसे अवकाश ना देता हो तो कर्मचारी में भूमिका तनाव की स्थिति पैदा हो जाती है और कई बार वह अधिकारी के साथ ढंग से बातचीत भी नहीं कर पाता। ग्यारह क्वेश्चन है, ग्रामीण समुदाय से आप क्या समझते हैं? तो साधारण रूप में यह कहा जा सकता है कि ग्रामीण समुदाय ग्रामीण पर्यावरण में स्थित व्यक्तियों का छोटा या बड़ा समूह है जो प्रत्यक्ष रूप से प्रकृति पर निर्भर होता है। प्रकृति की सहायता से आजीविका उपार्जित करना प्राथमिक संबंधों को अपने लिए आवश्यक मानता है तथा एक सामुदायिक भावना के द्वारा बंधा होता है। मेरिल तथा एलरिज ने इसकी परिभाषा इन शब्दों में दी है। ग्रामीण समुदाय के अंतर्गत ऐसी संस्थाओं एवं व्यक्तियों का समावेश होता है जो एक छोटे से केंद्र के चारों ओर संगठित होते हैं तथा समान प्राथमिक हितों द्वारा आपस में बंधे रहते हैं। सिम्स के अनुसार जिन बृहद क्षेत्रों में एक समूह के लगभग सभी महत्वपूर्ण हितों को संतुष्टि हो जाती है, उनको ग्रामीण समुदाय मान लेने के लिए समाज शास्त्रियों की प्रतिबद्धता बढ़ती जा रही है। इस प्रकार यह कहा जा सकता है कि ग्रामीण समुदाय का तात्पर्य एक निश्चित भूभाग में रहने वाले किसी भी एक छोटे या बड़े समूह से है जिसमें जनसंख्या की समरूपता, सामाजिक एवं सांस्कृतिक समानता, प्रकृति की संबद्धता, सरलता एवं सामुदायिकता भावना की प्रधानता होती है। बारह नंबर क्वेश्चन है बच्चों, नगरीय समुदाय से आप क्या समझते हैं? तो आमतौर पर नगर का अभिप्राय एक ऐसे विस्तृत और औपचारिक समुदाय से लिया जाता है जिसका निर्धारण एक विशेष क्षेत्र में रहने वाले व्यक्तियों के जीवन स्तर तथा उसकी नगरीय मनोवृत्ति के आधार पर किया जाता है। इसमें ग्रामीण समुदाय से अधिक व्यापक पारस्परिक संबंध पाए जाते हैं। बर्गल ने नगरीय समुदाय की परिभाषा इन शब्दों में दी है। नगर एक ऐसा स्थान है जहाँ के अधिकतर निवासी कृषि कार्य के अतिरिक्त अन्य उद्योगों में व्यस्त हो। किंग्सले डेविस के अनुसार किसी स्थान पर जनसंख्या का घनत्व चाहे एक हजार से कम हो या अधिक, यदि वहां पर नगरीय दशाएं एवं नगरीय मनोवृत्ति पाई जाती है तो वह नगर है। इस प्रकार यह स्पष्ट है कि केवल जनसंख्या का आधार ही नगर के निर्धारण में महत्वपूर्ण नहीं है। नगर जीवन को एक विशेष विधि है जिसमें औपचारिकता तथा व्यक्तिवादिता का प्रमुख महत्व होता है। तेरह नंबर क्वेश्चन है बच्चों, नगरीय समुदाय की विशेषताओं का उल्लेख करें। तो नगरीय समुदाय की निम्नलिखित विशेषता, पहला इसका आकार बड़ा होता है, दूसरा इसकी आबादी घनी होती है, तीसरा इसमें मानव निर्मित पर्यावरण की प्रधानता होती है, चौथा इसकी आबादी में असमानता पाई जाती है, पांचवा इसमें द्वितीयक संबंधों की प्रधानता होती है, छठा यह आर्थिक क्रियाओं का केंद्र है और सातवां है इसमें आर्थिक आधार पर वर्ग विभाजन पाया जाता है। चौदह नंबर क्वेश्चन है बच्चों, ग्रामीण तथा नगरीय समुदाय में अंतर बताइए। तो पहला अंतर है ग्रामीण समुदाय का आकार छोटा होता है परंतु नगरीय समुदाय का बड़ा। ग्रामीण समुदाय का मुख्य व्यवसाय कृषि होता है परंतु नगरीय समुदाय का गैर कृषि। ग्रामीण समुदाय की आबादी कम होती है परंतु नगरीय समुदाय की आबादी घनी होती है। ग्रामीण समुदाय में प्राथमिक क्षेत्र की प्रधानता होती है परंतु नगरीय क्षेत्र में द्वितीयक क्षेत्र की प्रधानता होती है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, व्यक्तित्व की परिभाषा दीजिए, व्यक्तित्व के निर्माण में संस्कृति की भूमिका का विवेचना कीजिए। तो व्यक्तित्व की परिभाषा, साधारण तौर पर व्यक्तित्व का अर्थ है किसी व्यक्ति को शारीरिक बनावट तथा उसके रंग रूप से लिया जाता है और कहा जाता है कि अमुक व्यक्ति का व्यक्तित्व बड़ा आकर्षक है अथवा अमुक व्यक्ति का व्यक्तित्व अधिक आकर्षक, आकर्षण या प्रभाव डालने वाला नहीं है, परंतु व्यक्तित्व का यह पूर्ण और सही अर्थ नहीं है। व्यक्तित्व शरीर की बनावट तथा रंग रूप मात्रा नहीं होती। व्यक्तित्व में शरीर की बनावट और रंग रूप के साथ साथ व्यक्ति के विचारों, आदतों, मूल्यों व प्रतिमानों तथा व्यवहार के तत्व भी सम्मिलित होते हैं। व्यक्तित्व निर्माण से संस्कृति की भूमिका। व्यक्तित्व की परिभाषा से स्पष्ट है कि इसमें शारीरिक बनावट तथा विचारों, आदतों, मनोवृत्तियों, मूल्यों तथा व्यवहार प्रतिमानों का संग्रह होता है। शारीरिक बनावट की रचना में तो सांस्कृतिक व सामाजिक पर्यावरण का इतना हाथ नहीं होता, परंतु व्यक्ति के विचारों, आदतों, मूल्यों और व्यवहारों, प्रतिमानों के निर्माण और विकास में सामाजिक सांस्कृतिक पर्यावरण की ही प्रभावकारी भूमिका रहती है। सोलह नंबर क्वेश्चन है, सामाजिक परिवर्तन के सांस्कृतिक कारक की विवेचना करें। तो इसका आंसर है बच्चों, सामाजिक परिवर्तन के अनेक कारकों में सांस्कृतिक कारक का भी महत्वपूर्ण स्थान है। मनुष्य अपने जीवन को चलाने के लिए जिस व्यवस्था को विकसित एवं स्थापित करता है उसे संस्कृति कहते हैं। संस्कृति ही मानव जीवन को सुचारू रूप से चलाने की व्यवस्था करती है। संस्कृति की परिभाषा देते हुए डॉक्टर मजूमदार ने लिखा है कि संस्कृति सामूहिक जीवन की उस अवस्था को संबोधित करती है जो विभिन्न संस्कारों से गुजरने के बाद ही प्राप्त होती है। संस्कृति में धर्म, विचार, नैतिकता, विश्वास, प्रथा, परंपरा, लोकाचार तथा विभिन्न संस्थाओं को सम्मिलित किया जाता है। प्रायः देखा जाता है कि लोग पुरानी परंपराओं और प्रथाओं को तत्कालीन आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए अपर्याप्त समझते हैं। मनुष्य उन प्रथाओं और परंपराओं में परिवर्तन की बात सोचने लगता है। इस परिवर्तन के साथ ही सामाजिक परिवर्तन का कार्य शुरू हो जाता है। उसी प्रकार धर्म और नैतिकता में परिवर्तन के साथ सामाजिक परिवर्तन कार्य शुरू हो जाता है। सामाजिक परिवर्तन में सबसे बड़ा हाथ संस्थाओं का होता है। संस्थाओं में परिवर्तन होने से सामाजिक परिवर्तन की प्रक्रिया तीन हो जाती है। संस्थाएं एक प्रकार का कानून या रीति रिवाज है जो समाज, जाति तथा समितियों के मनुष्य के पारस्परिक व्यवहार पर नियंत्रण रखती है। विवाह प्रथा, दंड व्यवस्था, संयुक्त परिवार प्रणाली आदि का नाम संस्थाओं के अंतर्गत ही लिया जाता है। इन अवस्थाओं में परिवर्तन के साथ समाज में महत्वपूर्ण परिवर्तन हो जाते हैं। इसे उदाहरण द्वारा अच्छी तरह समझा समझाया जा सकता है। विवाह प्रथा भी एक संस्था है। यदि विवाह प्रथा में अंतर आता है तो इससे परिवार का रूप भी बदल जाएगा। यदि अंतरजातीय विवाह अधिक लोकप्रिय हो जाएगी तो परिवार का स्वरूप बदलना, बदल जाना स्वाभाविक है। इसका प्रभाव सामाजिक संबंधों पर पड़े बिना नहीं रह सकता और इससे संपूर्ण समाज में परिवर्तन हो जाएगा। अगला है बच्चों, कार्ल मार्क्स के विचारों पर टिप्पणी लिखिए अथवा क्वेश्चन को घुमा के पूछेगा, मार्क्स के योगदानों का उल्लेख कीजिए। तो कार्ल मार्क्स के योगदान को चार हिस्सों में बांटा गया है।
पहला है द्वंद्वात्मक भौतिकवाद। तो द्वंद्वात्मक भौतिकवाद मार्क्स के चिंतन की आधारशिला है। मार्क्स का, मार्क्स के विचार का स्थान क्रिया से और कल्पना का स्थान यथार्थ या वास्तविकता से लिया है। द्वंद्वात्मक भौतिकवाद में मार्क्स ने बताया है कि घटनाएं अंतर संबंधित तथा आत्मनिर्भर होती है। संसार में कुछ भी अस्थायी नहीं है, इसमें तीव्र और क्रांतिकारी परिवर्तन होते रहते हैं। प्रत्येक समाज में आंतरिक विरोध की क्रिया पाई जाती है। दूसरा है ऐतिहासिक भौतिकवाद। मार्क्स के अनुसार उत्पादन प्रणाली इतिहास की घटनाओं का निर्धारण करती है। मनुष्य उत्पादन, अनुभव और श्रम कौशल ये सब मिलकर उत्पादन शक्ति का निर्माण करते हैं। यह उत्पादन शक्ति उत्पादन प्रणाली के एक पक्ष का प्रतिनिधित्व करती है, जबकि उत्पादन प्रणाली का दूसरा पक्ष उत्पादन संबंधों का प्रतिनिधित्व करता है। अठारह है मैक्स वेबर के नौकरशाही सिद्धांतों सिद्धांत की विवेचना करें। तो मैक्स वेबर नौकरशाही मतलब अधिकारी तंत्र का व्यवस्थित अध्ययन करने वाले प्रथम समाजशास्त्री हैं। उन्होंने नौकरशाही को प्रशासन की तर्कपूर्ण व्यवस्था माना है। नौकरशाही को परिभाषित करते हुए उन्होंने कहा है, नौकरशाही एक अस्थायी संगठन है जो बहुत से व्यक्तियों में सहयोग पैदा करता है तथा जिसमें प्रत्येक के पास एक विशिष्ट कार्य रहता है। वेबर ने नौकरशाही का एक संगठन मतलब प्रशासन है, इस संगठन का प्रशासन में बहुत ही व्यक्तित्व होता है। इन व्यक्तियों का चुनाव एक निश्चित प्रविधि या प्रक्रिया द्वारा की जाती है। व्यक्ति को उसकी योग्यता के आधार पर पद प्राप्त होते हैं। पद के अनुकूल भूमिका मतलब कार्य का निर्धारण होता है। इसमें स्पष्टता, परिस्थितियों तथा भूमिकाओं का विभेदीकरण पाया जाता है, लेकिन सहयोगात्मक रूप से समान नियमों के अधीन सबों को काम करना होता है। इस प्रकार नौकरशाही एक ऐसा संगठन है जो विभिन्न पदों के माध्यम से व्यक्तियों को अधिकार प्रदान करती है, जिसके द्वारा शासन के कार्यों का संचालन होता है। वेबर ने नौकरशाही के निम्नलिखित विशेषताओं की चर्चा की है। पहला, नियमबद्ध संगठन। दूसरा है पद सोपान, फिर है श्रम विभाजन, निश्चित कार्य क्षेत्र, निश्चित कार्यावधि, लिखित प्रलेख, योग्यता पर नियुक्ति, विशिष्ट प्रशिक्षण, कठोर एवं व्यवस्थित अनुशासन तथा नियंत्रण, लाल फीताशाही, वेतन एवं पेंशन, पृथक वर्ग। और लास्ट क्वेश्चन है बच्चों, नियंत्रण अवलोकन से आप क्या समझते हैं? तो नियंत्रित अवलोकन में दोहरे नियंत्रण की प्रक्रिया कार्यरत रहती है। एक तो अवलोकनकर्ता पर नियंत्रण रखा जाता है, दूसरे अवलोकन की जानकारी घटनाओं एवं परिस्थितियों पर भी निर्भर नियंत्रण रखा जाता है। नियंत्रित अवलोकन पूर्व व्यवस्थित योजनाओं के अनुसार किया जाता है। इसके अंतर्गत पर्याप्त प्रयोगात्मक कार्य प्रणाली सम्मिलित होती है। संपूर्ण अवलोकन एक पूर्व निर्धारित योजना के अनुसार किया जाता है, जिसमें अवलोकनकर्ता पूर्ण नियोजित प्रक्रिया एवं साधनों का प्रयोग करते हुए एक स्वचालित यंत्र की भांति कार्य करता रहता है। इसलिए इसे पूर्व नियोजित, पूर्व संचालित एवं व्यवस्थित अवलोकन को संज्ञा दी जाती है। इसमें अवलोकित की जाने वाली इकाइयों को स्पष्टता परिभाषित कर दिया जाता है तथा यह सुनिश्चित कर दिया जाता है कि किस प्रकार की जानकारी एवं सूचनाएं एकत्र की जाती है। अवलोकन के लिए विशेष सामग्री का चुनाव किया जाता है तथा अवलोकन के समग्र स्थान, व्यक्ति आदि का प्रमाणीकरण कर दिया जाता है। इसी प्रकार अवलोकन में प्रयुक्त होने वाली सूचियों, फोटोग्राफ, नक्शों, उपकरणों, टेप रिकॉर्डर, फिल्मों आदि का भी निर्धारण कर लिया जाता है। इस प्रकार अवलोकनकर्ता एवं अवलोकन की प्रक्रिया दोनों ही पूर्णतः नियंत्रित रहते हैं। अवलोकनकर्ता की व्यक्तिगत भावनाओं का प्रयोग प्रभाव अवलोकन पर नहीं पड़े तथा अध्ययन पक्षपात रहित हो, इसलिए साक्षात्कार, अनुसूची, टेप रिकॉर्डर, फोटोग्राफ, नक्शे, नोट्स, डायरी, कैमरा, फिल्म आदि का प्रयोग अवलोकन में किया जाता है ताकि घटनाओं का यथार्थ चित्रण हो सके। इस प्रकार नियंत्रित अवलोकन वह प्रविधि है जिसमें अवलोकन एवं अवलोकित घटना एवं परिस्थिति को नियंत्रित कर अवलोकन किया जाता है। तो बच्चों, समाजशास्त्र के बच्चों तक जरूर यह वीडियो पहुंचाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.